इतनी जल्दी भगवान बदलना सही नहीं है। उनके लिए पहले मेरे पिता भगवान थे, अब मोदी जी भगवान हो गए। इतनी जल्दी भगवान बदलने वालों पर कोई भरोसा नहीं करता। ये बात हम नहीं कह रहे, लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने अपने चचा पशुपति कुमार पारस के मजे लिए उन पर कटाक्ष किया। अब आपको लग रहा होगा कि आखिर कैसे मजा लिया, तो चंद दिनों पहले पशुपति कुमार पारस हाजीपुर आए थे और यहां प्रधानमंत्री मोदी की तुलना भगवान से कर दी और ये कहा कि पीएम मोदी में तमाम ईश्वरीय गुण मौजूद हैं, वो इतना काम करते हैं जितना संबंधित विभाग के मंत्री भी नहीं कर पाते, और ये कसम खाई कि वो एनडीए में आजीवन रहेंगे, एनडीए से बाहर कभी नहीं जाएंगे। और जब चिराग पासवान कल ही हाजीपुर पहुंचे थे तब सवाल पूछा गया कि आपके चचा पशुपति कुमार पारस ने मोदी जी को भगवान बताया, तब चिराग पासवान ने चुटले अंदाज में कहा कि भगवान बदलना इतनी जल्दी अच्छी बात नहीं है, पहले उनको मेरे पिता में भगवान दिखता था, अब मोदी जी को भगवान कह रहे हैं, इतनी जल्दी भगवान बदलने वाले पर कोई विश्वास नहीं करता। आपको बता दें कि पशुपति कुमार पारस जब हाजीपुर आए थे तब उन्होंने दो बड़ी मांग की थी। जब पारस जी हाजीपुर पहुंचे थे तब एक मांग और कर दी थी, कहा था कि हाजीपुर जंक्शन का नाम रामविलास पासवान के नाम पर होना चाहिए। इसके अलावा कई और मांग कर दी थी। बता दें कि चिराग पासवान ने उसी बात को लेकर मजे लिए और ये कहा कि भगवान बदलना इतनी जल्दी अच्छा नहीं होता है। इसके अलावा सीएम नीतीश पर भी अपनी भड़ास निकाली और ये कह दिया कि इस वक्त यूक्रेन में बिहारी युवा फंसे हुए हैं और वो विदेश मंत्री को पत्र लिख चुके हैं कि वहां जो बिहारी युवा फंसे हुए हैं उनको बिहार लाया जाए। हालांकि बता दें कि सीएम नीतीश के तरफ से भी उनके Twitter हैंडल से ट्वीट किया गया और बताया गया कि जो भी बिहारी युवा यूक्रेन में फंसे हुए हैं, आपको पता होगा यूक्रेन और रसिया के बीच में जंग छिड़ा हुआ है और वहां हजारों की संख्या में बिहारी युवा फंसे हुए हैं। और सीएम नीतीश ने अपने Twitter हैंडल पर साफ तौर पर लिखा है कि जो भी वहां युवा फंसे हुए हैं उनको बिहार सरकार अपने खर्च पर वापस बिहार लाएगी। चिराग पासवान को जब भी मौका मिलता है वो पशुपति कुमार पारस या नीतीश कुमार पर हमला करने से नहीं चूकते और हालिया दिनों में लगातार चिराग पासवान नीतीश कुमार को लेकर हमलावर रहे हैं। और आपको याद होगा कि उन्होंने सड़क पर धरना भी किया था, उन्होंने राज्यपाल तक पत्र पहुंचाया और ये कह दिया कि बिहार में राष्ट्रपति शासन लागू कर देना चाहिए क्योंकि सीएम नीतीश जो है वो सही तरीके से काम नहीं कर पा रहे हैं, वो बिल्कुल बेअसर हो गए हैं। और दो बड़े मुद्दे पर शराबबंदी को लेकर घेरा और ये कहा कि शराबबंदी के नाम पर बिहार में जो कुछ भी हो रहा है वो गलत है और बिहार को बर्बाद किया जा रहा है। इसके अलावा गायघाट रिमांड होम का जिक्र भी किया और ये कहा कि जब लड़कियां खुद बाहर आकर आरोप लगा रही हैं कि रिमांड होम में लड़कियों के साथ गलत काम करवाया जाता है, उसके बाद भी नीतीश कुमार के मुंह से एक शब्द नहीं निकल रहा है, इसलिए ऐसे मुख्यमंत्री को कोई अधिकार नहीं है कि वो पद पर बने रहें। और राज्यपाल को पत्र लिखकर बिहार में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग कर दी या फिर कहा कि बिहार में मध्यावधि चुनाव होना चाहिए कि एक बार फिर से जो बिहार की जनता है वो एक सशक्त मुख्यमंत्री को चुन सके। तो लगातार चिराग पासवान नीतीश कुमार पर हमलावर रहते हैं अपने बयानों से, लेकिन बीजेपी को लेकर सॉफ्ट कॉर्नर दिखाते रहते हैं। और अब कहीं ना कहीं पशुपति कुमार पारस को इस बात का डर है जिस तरीके से चिराग पासवान और मोदी जी के रिश्ते हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए अब उनको मोदी जी में भगवान दिख रहा है। वो कह रहे हैं कि मोदी जी में वो तमाम ईश्वरीय गुण मौजूद हैं और वो आजीवन एनडीए में रहेंगे, लेकिन राजनीति में ना कोई अस्थायी दोस्त होता है ना दुश्मन होता है, सब कुछ सियासी फायदे और घाटे पर निर्भर करता है। और जब से चिराग पासवान और पशुपति कुमार पारस अलग हुए हैं, उसके बाद एक बात तो साबित हो गया, जब दो जगह उपचुनाव हुए कि पासवान जाति का वोट बैंक वो चिराग पासवान के साथ है। और जब उनकी पार्टी टूटी थी उस वक्त जब चिराग पासवान लगातार जन आशीर्वाद रैली निकाल रहे थे, उस वक्त ही साफ हो गया कि पासवान जाति का वोट बैंक वो चिराग पासवान के साथ है। और जिस तरीके से नीतीश कुमार जी ने ललन सिंह के जरिए उनकी पार्टी को तुड़वाया, तो पासवान जाति का जो सहानुभूति है वो चिराग पासवान के साथ है। और इसका परिणाम भी साबित हो गया जब दो जगहों पर विधानसभा का उपचुनाव हुआ, चिराग पासवान ने राष्ट्रीय पार्टी कांग्रेस से बेहतर परफॉर्मेंस किया। और जब भी चिराग पासवान को मौका मिलता है वो अपने पशुपति कुमार पारस पर तंज करते हैं, नीतीश कुमार पर तंज करते हैं और एक बार फिर से अपने चाचा पर तंज किया और ये कहा कि पहले उनके लिए भगवान हमारे पिता थे, लेकिन अब मोदी जी हो गए, इतनी जल्दी भगवान बदलने वालों का कोई भरोसा नहीं करता है। और जब उन्होंने परिवार वाले को ही धोखा दिया, मुझे धोखा दिया, तो आखिर वो मोदी जी का साथ कैसे निभा पाएंगे। आप देखते रहें जनता जंक्शन, जैसे ही कोई बड़ी खबर आएगी तो हम उसे आपको इतलाह करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।